पाकिस्तान बनते ही पहले गुवर्णर जनरल मुहमद अली जिन्हा ने अंग्रेज ओफिसर सर जोर्ज कनिंगम को नए बने पाकिस्तान में सुबासराद का गुवर्णर बना दिया। जिन्नाहा चाहते तो किसी पश्टून को भी सुबा सरहत का गुवर्नर बना सकते थे सुबा सरहत के कई पश्टून मुस्रिम लीग में थे ही लेकिन जिन्नाहा ने एक अंग्रेस को चुनी कुछ दिनों के बाद ये जिन्ना के कहने पर कनिंगम ने सुबा सरहद में लोगों की तरफ से चुनी हुई और खुदाई खिद्मतकारों की खान अब्दुल जबार खान साथ की रहनमाई वाली सुबाई सरकार को बरखास्त कर दिया पाकिस्तान बनने से पहले सुबा सरहद में कनिंगम की तरफ से किये गए व्रिडिश प्रोपेगेंड आपर मैं एक वीडियो बना चुका हूँ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो महर्बानी करके वो वीडियो भी देख लीजिए गए 23 अगस्त 1947 को मुस्लिम लीग के अब्दुल्पियूम खान कश्मीरी को सुबा सरहद का नया वजीर आला बना दिया गया यानि पश्तून अक्सरियत वाले सुबा सरहद में वजीर आला बनाए जाने लाइक पश्तून भी जिन्हा की नजर में कोई नहीं था एपरेल 1948 में एक और अंग्रेज सर अम्ब्रोज फलक्स डंडास को सुबा सरहद का गवर्नर बनाया गया सर अम्ब्रोज फलक्स डंडास ने एक ओर्डिनस जानी करके सुबाई हकुमत को ये अख्तियार दे दिया कि वो किसी को भी बिना वज़ा बताए हिरासत में लिए सकती है और उसकी जाइदाद जब्द कर सकती है ताकत के नशे में चूर नई सरकार ने खुदाई खिद्मदगार तहरीक के रहनुमा खान अब्दुल गफार खान साहिप डॉक्टर खान साहिप समीथ कई रहनुमाँ को खैद खान में डाल दिया गवर्नर सर अम्ब्रोज फलक्स डिंडास की तरफ से जारी किये गए औरडिनेंस और अपने रहनुमाँ की ग्रिफतारी के खिलाफ खुदाई खिदमतगार कारकुनों ने 12 अगस्ट 1948 को चार सदा से बाबड़ा ग्राउंड तक एक प्रोटेस्ट मार्च निकाला जब ये प्रोटेस्ट मार्च बाबड़ा ग्राउंड पहुंचा तो अब्दुल फ्यूम खान कश्मीरी ने पुलिस को हुकम दिया कि इन नहत्य खुदाई खिदमतगारों पर गोली चलाई जाए पुलिस ने गोलीया चलाने शुरू कर दे खिदमतगार इन गोलीयों का निशाना बनते गए और शहीद होते गए नजदीक के घरों की कुछ औरतों को पता चला कि पुलिस नहत्य खुदाई खिदमतगारों पर गोलीया चला रहए business तो वो तेजी से वहाँ पहुंची वो अपने सिरों पर कुरान रहकर ख़दाई के बुद्गारों और पुलिस के बीच खड़ी हो गई और पुलिस वालों से गुजारिश करने लगी कि अमन पसंद नहत्य लोगों पर गोलिया ना चलए कोई मुस्लमान बेगुनह औरत अपने सिरों पर कुरान रहकर खड़ी हो तो क्या कोई मुस्लमान मर्द उस पर गोली चला सकता है इसलाम के नाम पर एक साल पहले ही बने पाकिस्तान की पुलिस ने अपने सिरों पर कुरान रहकर खड़ी इन मुस्लमान वरतों पर भी रह्म नहीं किया और उनको भी अपनी गोड़ियों का निशाना बना लिए वो सभी वरतें शहीद हो गए उनके सिरों पर रखी कुराम की बेहुरमती हुई शहीद हुए खुदाई खिदमतगारों की लाशों को उठा उठा कर नदी में बहा दिया गए कई जखमियों को भी नदी में पहिंग दिया गया सरकारी ताकत का नशाब दुक्यूंखान कश्मीरी को ऐसा चड़ा कि जखमियों और शहीद हुए लोगों के खानदानों से उन पर चराई गई गोलियों की कीमत वसूदने के लिए भी जर्माना गगाया गया इसी वज़ा से कई शहीदों के परिवारों ने ये बात ही चुपा ली थी कि उनके घर का कोई मेंबर इस गतलया में शहीद हुआ था खुदाई खित्मतगारों के इस गतलया में शहीद हुए लोगों की सही सही ताधाद मालूम नहीं है कुछ की तो लाश नदी में बहादेने के बाद मिली ही नहीं और कई शहीदों के परिवारों ने ये बात ही छुपा ली थी कि उनके घर का कोई मेंबर इस गतल आम में शहीद हो गाता है अलग अलग लोगों के मताबब सिर्पर कुरान राकर शहीद होने वाली औरतों समयत चार सो से लेकर छे सो तक लोग इस गतल आम में मारे गए कुछ लोगों ने शहीद हुए लोगों की तादा इस से कहीं ज्यादा भी बताई है एक हजार से ज्यादा लोग सख्मी भी हुए इसके बाद खुदाई खिद्मतगार तहरीक पर पबंदी लगा दी गई उनके दफ्तर को तुबाह कर दिया गया बाद में सुबा सरद की असेंबली में वजीर अला अबड़ो के उमखन कश्मीरी ने कहा था कि वहां मौजूद बाकी बचे लोग किस्मत वाले थे कि पुलिस का असलाह खत्म हो गया था नहीं तो एक भी इनसान नहीं बचता असेंबली में मौजूद चार खुदाई खिद्मतगार मेंबरान की तरफ इशारा करते हुए अब्दुर्प्यूम ने कहा कि अगर ये भी मर जाते तो भी सरकार को कोई परवा नहीं दे बाबडा में हुए खुदाई खिद्मतगारों के इस गतल्याम की तुलना 23 अपरेल 1930 को पिशावर के किसाखवानी बजार में हुए खुदाई खिद्मतगारों के गतल्याम से की जा सकती है तब किसाखवानी बाजार में भी हाथों में पुरान उठाई लोगों को गोड़ियां मार कर शेहिद किया गया दोनों ही जगा नहत्य खुदाई खिद्मतगारों को शेहिद किया गया फरकमस यह था किसाखवानी बजार कतल्याम के वक्त बिटिश इंडिन हकूमत थी और बाबड़ा कतल्याम के वक्त पकिस्तानी चूर्मने ज़नरल कुद्काइद और पकिस्तान के बाबाय कोम महमद अली जिना थी बाद में पाकिस्तान के वजीर आजम बने हुसैन शहीद सुहरवर्दी ने बाबड़ा कतलयाम की तुलना 1919 में अम्रिसर के जल्यावाला बागतलयाम से करते हुए कहा था कि बाबड़ा में हुए जल्म जल्यावाला बागतलयाम से भी बढ़ करते हुसेन शहीद सहरवर्दी की ये बात ठीक भी है जल्यम वाला बाकतलयम के शिकार लोगों को ब्रिटिश इंडियन हकोमत ने मुआफ़जा भी दिया था जबके बाबड़ा कतलयम के मजलूमों के परिवारवालों को जुर्माना लगाया गया था बाबड़ा में खदाई खिद्मतगारों के ये खतलयम 12 अगस 1945 को हुआ था मुझे हैरानी इस बात की भी है कि नहत्य खदाई खिद्मतगारों के ये खतलयम उन्हीं अबड़ल कयूम खान कश्पीरी के हुकम पर हुआ जो सिर्फ तीन साल पहले तक खदाई खिद्मतगारों खान अबड़ल गफार खान साहिब और डक्टर खान साहिब की बहुत तारीफ करने वारे आदमी थे तब अबड़ल कयूम खान कश्पीरी इंडियन नेशनल कॉंगरेस में हुआ करते थे 1945 में अबड़ल कयूम ने अपनी किताब गोल्ड एंड गन्स अंदा पठान फ्रेंटियर पबलिश करवाई थे उसमें उन्होंने एक खान अबड़ल गफार खान साहिब और अड़ल गफार खान साहिब की बहुत तारीफ की थे यहां तक कि उस किताब में उन्होंने मुस्लिम लेकी अलोचना भी की थे क्रिटिसिजन किया था उन्होंने कई बातें ऐसे लिखी थी जो खान अबड़ल गफार खान साहिब और पश्टून कौम परस्तों के नुक्ता निगाँ से तो बिलकुल मेल खाती थी पर बिटिश इंडियन हकूमत या बाद में बने पाकिस्तान की हकूमत के नुक्ता निगाँ से मेल नहीं खाती थी सुबा सरहत पर बोलते या लिखते बाते कई फैक्ट्स मैं उनकी इसी किताब में से लिया करता हूँ इंडियन नेशनल कॉंडर्स छोड़कर 1945 में मुस्लिम लिख में शामिल होते ही अब्दू क्यूंग खान कश्मीरी के ख्यालात एकदम से बन हुए पाकिस्तान बनते ही गुवर्नल जिन्रल जिन्रा के कहने पर सुबा साहथ के गुवर्नल करिंगम ने लोगों की चुरिंगोई सुबाई सरकार को बरखास कर दिया और 23 अगस्त 1947 को अब्दू क्यूंग खान कश्मीरी को सुबा साहथ का नया वजीर आला बना दिया गया वजीर आला बनते ही अब्दूल पयूम को खुदाई खिदमत गारों में भी कमिया नज़र आने लगी और खान अब्दूल गफार खान साहथ और डक्टर खान साहथ में भी यहां तक कि उन्होंने अपने ही लिखी किताब गोर्ड एंड गंस ओन दा पठान फ्रेंटियर खुद ही बेहन कर दी बेहन इसलिए कर दी क्योंकि उसमें उन्होंने खान अब्दूल गफार खान साहथ बोर डक्टर खान साहथ की तारिफ की हुए किसी इन्सान के ख्यालात बदल जाने कोई बड़ी बात नहीं होती लेकिन अपने पहले ख्यालों का इजहार करती अपने ही किताब को बैन कर देना उनकी मौका प्रस्की का इजहार था वजीर आला की कुर्सी का नशा जब सीर चड़कर बोलने लगा था तब ही बाबडा कतल्यान हुआ था उसके बाद के उनके गैर जिम्मेदाराना बियानों ने तो उनके चहरे को बिलकुल ही नंगा कर लिए था सुबा सरहत की तारीख में खैबर पक्तूनख़ा की तारीख में उन्होंने अपना नाम हमेशा हमेशा के लिए दागला कर लिया